हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे क्लास twelfth English का Appreciation लिखें जिससे आपको पूरे चार मार्क्स मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बड़ा ही छोटा वीडियो होगा, इसमें मैं आपको जो भी मेन टिप्स है वो बता दूंगा। देखो, सबसे पहले अगर आपको पेपर पैटर्न पता नहीं है इंग्लिश का तो उसका वीडियो जाकर देख सकते हो। मैंने paper pattern sample paper upload किया है एक वीडियो में, तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से देख सकते हो। उसके बाद मैंने ओवरऑल जो पूरा आपका इंग्लिश का सब्जेक्ट है हर सेक्शन वाइज मैंने एक वीडियो बनाया है स्ट्रेटेजी का कि कैसे क्या अटेम्प्ट करना है, क्या लिखना है, क्या टिप्स होगा, वो सब कुछ मैंने बताया है उस वीडियो में। उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर ज़रूर देखना, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो अब हम बात करते हैं अपने Appreciation की, जो कि सेक्शन टू पोएट्री में आता है चार मार्क्स के लिए। साल दो हज़ार बाईस में जो आपका फोर्थ पोएम है have you on your tomorrow, ये पूछा गया था। उसके बाद दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम में टू पॉइंट सेवन जो है she walks in beauty, ये वाला पोएम पूछा गया था। तो अब ये जो दो पोएम है इसको तो भूल ही जाओ, क्योंकि इसमें से कोई भी पोएम रिपीट होने के कोई चांसेस नहीं है। तो देखो, twelfth English के Appreciation में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको पोएम्स की लाइन दी हुई होती है और उसके ऊपर पॉइंट्स भी बताए गए होते हैं कि कौन कौन से पॉइंट्स के अकॉर्डिंग आपको Appreciation लिखना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, a she walks in beauty, इस पोएम का लाइंस दिया गया है और यहाँ पर पॉइंट्स दिए हैं कि ये पांच पॉइंट्स के अकॉर्डिंग आपको लिखना है पॉइंट वाइज। सबसे पहला पॉइंट है title of the poem, name and poet, ये तीनों चीज़ें एक ही पॉइंट में लिखनी है। सेकंड पॉइंट है थीम, थर्ड है पोएटिक डिवाइसेस और लैंग्वेज, उसके बाद चौथा है वैल्यूज एंड पांचवा है your opinion about the poem. ये पांच पॉइंट लिखने हैं जो कि चार मार्क्स के लिए। तो फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड जो पॉइंट है वो एक एक मार्क्स के लिए हो जाएगा एंड जो चौथा और पांचवा पॉइंट है वैल्यूज एंड your opinion, ये आधे आधे मार्क्स के लिए है। तो इस तरह से चार मार्क्स का आपका Appreciation होता है। तो चलो देख लेते हैं कि कैसे आपको लिखना है। तो मान लो इस पोएम का हम Appreciation करते हैं। सबसे पहला पॉइंट रहेगा title of the poem, name of the poet, ये दो चीज़ों के बारे में लिखना है। तो टाइटल ऑफ the poem जो आपका दिया है, जैसे कि यहाँ पर she walks in beauty, तो सिर्फ ऐसा नहीं लिखना है she walks in beauty, आपको एक लाइन में लिखना है कि the poem title is she walks in beauty और जो टाइटल दिया है उसका एक लाइन में थोड़ा मतलब समझा देना है कि she walks in beauty, इस टाइटल से आप क्या समझे हो। एंड उसके बाद जो पोएट का नाम है उसको भी एक लाइन में लिखना है कि this poem is written by very famous English poet और जो भी रहेगा ऐसा आपको लिखना है। एक एक लाइन में सेंटेंस फॉर्म करके आपको आंसर लिखना है, सिर्फ एक वर्ड में नहीं लिखना है। और कम से कम आपको चार लाइन लिखना होगा एक मार्क्स के लिए वहाँ पर। उसके बाद सेकंड पॉइंट भी देख सकते हो, थीम में कैसे लिख सकते हो, आपको मिनिमम चार लाइन अच्छे से लिखना होगा तब जाके वहाँ पर आपको एक मार्क्स मिलेगा। तो इस तरह से आपको कुछ पोएम का जो Appreciation है वो लिखना होगा। एंड यहाँ पर देखो जो फर्स्ट थ्री पॉइंट है, title, theme and poetic devices, यहाँ पर थोड़ा अच्छे से लिखना क्योंकि यहीं पर मेन आपके तीन मार्क्स हैं। उसके बाद वैल्यूज़ एंड your opinion, ये दोनों पॉइंट्स में आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हो क्योंकि ये प्योरली आप पर ही बेस्ड है कि आपने इससे क्या समझा है और आपका इसमें ओपिनियन है क्या। ये दो पॉइंट में आप कुछ भी लिख सकते हो, फर्स्ट के थ्री पॉइंट अच्छे से लिखने का। और टेंशन मत लो क्योंकि आपका जो पेपर है कोई टीचर ही चेक करेगा। बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो सोचते हैं कि मैंने तो अपनी लैंग्वेज में लिखा है, थोड़ा अच्छे से नहीं लिखा, डाइजेस्ट जैसा नहीं लिखा, तो क्या मुझे वहाँ पर मार्क्स मिलेगा। देखो अगर आपने लिखा है तो मार्क्स तो ज़रूर ही मिलेगा, इसलिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए। जो आपने तैयारी की है अब आपको वही लिखना होगा पेपर में। और यहाँ पर आगे देखो जो आपकी ये पोएम है, Indian weavers, the Inchcape Rock, father returning home, money and small towns and river, ये पांच पोएम आपके Appreciation के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें भी जो आपका father returning home, small town and rivers, ये जो दो पोएम है ये इम्पोर्टेंट है आपके Appreciation के लिए। तो ये पांचों पॉइंट का Appreciation, आप पांचों पोएम जो है उसका Appreciation आप अच्छे से पढ़कर रखना। इसमें से कोई एक Appreciation आने के बहुत ही चांसेस है बोर्ड एग्ज़ाम दो हज़ार चौबीस में। तो यही था आज का वीडियो, छोटा सा वीडियो था। हमने बात की कि Appreciation को कैसे लिखा जाता है और क्या क्या पॉइंट्स हैं आपको जो ध्यान में रखने चाहिए। आप हमारा जो इंग्लिश का सैम्पल पेपर वाला वीडियो है वो भी देख सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैंने इसमें बताया है कि कैसा सैम्पल पेपर यानी कि कैसा पेपर रह सकता है दो हज़ार चौबीस के बोर्ड एग्ज़ाम में। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए, सवाल पूछने के लिए। साथ ही आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है उससे भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपको नोट्स वगैरह मिलेंगे, पीडीएफ्स वगैरह मिलेंगे। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो पर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।